सागर में प्रेगनेंट महिला की डिलिवरी के दौरान यूरिनरी ब्लेडर से नारियल के शेप का स्टोन निकला है ये ओप्रेशन बुंदेल खंड मेडिकल कॉलेज में हुआ पेट से निकला पत्थर आधा किलो पजनी है ओप्रेशन के बाद महिला और उसका नबजात बेटा दोनों स्वस्थ है सनाओधा निवासी 20 वर्षी प्रीती अहिरवार को जिला अस्पताल में भरती कराया गया था वहां से उसे बुंदेल खंड मेडिकल कॉलेज रिफर किया गया प्रीती की यह पहली डिलीवरी थी डॉक्टर ने सोनोग्राफी कराई तो बच्चा ठीक था लेकिन ब्लेडर में स्टोन समझ नहीं आ रहा था ब्लेडर में हार्डनेस थी BMC के ऑप्स एंड गायनी डिपार्डमेंट की एसोसियेट प्रोफेसर डॉक्टर कीरन नागर की टीम ने सरजरी शुरू की जिसके बाद एक किलो 700 ग्राम का मेल बेबी हुआ इसी दोरान महिला के यूरिनरी ब्लेडर में स्टोन होने की पुष्टी हुई जिसके बाद डॉक्टर्स की टीम ने दूसरा ओप्रेशन शुरू किया तीस मिनट तक चले इस ओप्रेशन में डॉक्टर्स की टीम ने महिला के यूरिनरी ब्लेडर से 10 सेंटिमीटर लंबा और 500 ग्राम बजनी स्टोन निकाला इस बारे में डॉक्टर दीप्ती गुपता ने बताया कि प्रेशन में अभी तक ब्लेडर स्टोन या ब्लेडर कैलकुलाइट के चार मामले सामने आ चुके हैं प्रेगनेंसी के दौरान ब्लेडर में स्टोन होने के हजारों में से एक या दो ही मामले हुए हैं प्रेगनेंसी के साथ ब्लेडर में स्टोन बहुत ही कम होता है फतादें फिलाहाल जच्चा बच्चा दोनों स्वस्त है ब्लेडर में स्टोन होने का कारण ब्लेडर में पानी की कमी है एक बार में पूरा यूरीन ही निकलता जिससे थोड़ा थोड़ा हर बार बच जाता है उसी वज़े से ब्लैडर इस्टोन तैयार होता है यह लंबे समय में बड़ा रूप लेता है और पत्थर बन जाता है